किसी गरीब का घर जला के, किसी गरीब का दुकान लुटवा के, किसी गरीब का आ, आ, के मोहल्ले में, कस्बे में आग लगाकर, आप इस प्रकार की बात करके आप समझ रहे कि सत्ता में आ जाएंगे और सरकार को गिरा देंगे, और इस प्रकार का ज्ञान दे के आप बिहारियों को समझ रहे हैं कि ये बेसिक राजनीति हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। दौरा है वही दंगा हो रहा है, आपका स्टेटमेंट आता है
यानी कि आप कहना चाह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा करवाया गया,
तो इसमें कोई दो राय है क्या? इसमें कोई दो राय है? जहां आपका दौरा वहां दंगा। आप बिहार को बदनाम करने आए हैं भाई। हनुमान को बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू करने की जो बात कही है उसमें उन्होंने कहा है कि हम चाहते हैं कि हनुमान को राष्ट्रपति बना दिया जाए, चिरागे पासवान को राष्ट्रपति बना दिया जाए।
यानी चिराग पासवान को।
तो इतना सत्ता के लिए उतावले मत होइए। सत्ता भाई, दंगाइयों को आप आज उल्टा क्यों नहीं लटकाए? आज आप भी गृह मंत्री थे, तो उनचालीस सीट में भी आप गृह मंत्री हैं।
हम्म।
बिहार ने आपको उनचालीस सीट दिया तब भी आप गृह मंत्री हैं, और आपको चालीस सीट देगा तब भी आप गृह मंत्री होंगे शायद।
हम्म।
तो जब आप गृह मंत्री हैं अभी, तो तब आपने दंगाइयों को उल्टा लटकाने का काम क्यों नहीं किया?
हम्म।
तो नालंदा से नवादा की दूरी बहुत ज़्यादा है नहीं, एकदम सटा हुआ जिला है दोनों, और सासाराम।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं ये मानता हूँ और मेरा ऐसा समझ है कि कहीं ना कहीं ये जो माहौल ख़राब करने का जो षड्यंत्र है, ये सोची समझी साजिश है।
हम्म।
और गृह मंत्री के दौरे से पहले और जहाँ जहाँ दौरा है वहीं वहीं इस प्रकार का घटना हुआ है।
हम्म। हम्म।
सीसीटीवी कैमरे के आधार पर हमने नालंदा में करीब 80 लोगों को हिरासत में लिया है, गिरफ्तार किया है।
हम्म।
तो उन 80 लोगों को कम से कम उल्टा लटका देना चाहिए था आपको। बिहार बंगाली वर्सेस ऑल कर रहे हैं, कभी आप नॉर्थ ईस्ट वर्सेस ऑल करते हैं, कभी आप तमिलनाडु वर्सेस बिहारी करा रहे हैं, कभी आप मराठी वर्सेस बिहारी करा रहे हैं, कभी मराठी वर्सेस ऑल करा रहे हैं, कभी गुजराती वर्सेस बिहारी करा रहे हैं, कभी बिहार।
रामनवमी जुलूस के बाद बिहार के साथ साथ कई देशों, कई प्रदेश में जो है दंगा हुआ, यूं कहे कि हिंसक झड़प हुई। और खास करके बिहार की बात की जाए तो बिहार में गृह मंत्री अमित शाह का दौरा होना था और उसके बाद रामनवमी जुलूस में सासाराम और नालंदा में जिस तरह से हिंसा हुई, सत्ता और विपक्ष दोनों एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। सत्ता पक्ष ये कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ये दंगा करवाया गया है ताकि राजनीतिक रोटी सेक सेका जा सके और गृह मंत्री का दौरा होना है। वहीं भारतीय जनता पार्टी जो कि अभी विपक्ष में, उनका कहना है कि गृह मंत्री अमित शाह का दौरा है इसलिए सत्ता पक्ष इस तरह की हरकत करवाया है और गृह मंत्री से डर गया है गृह मंत्री को रोकने के लिए। इन सभी मसलों पर बात करेंगे। हमारे साथ में जन अधिकार पार्टी के प्रवक्ता हैं शान परवेज। शाहन जी, जिस तरह से गृह मंत्री का दंग दौरा होना था और उसी दरमियान सासाराम और नालंदा में इस तरह की घटना होती है, रामनवमी जुलूस पर पथराव होता है। कैसे देख रहे हैं इसे, इससे क्या हो, हो सकता है?
देखिए, सबसे पहली बात कि बिहार में जहां दंगा हुआ, नालंदा और सासाराम, और आप गृह मंत्री जी का दौरा जो है वो नवादा और सासाराम का है, तो नालंदा से नवादा की दूरी बहुत ज़्यादा है नहीं, एकदम सटा हुआ जिला है दोनों, और सासाराम।
हम्म, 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 हम्म,
तो मैं ये मानता हूँ और मेरा ऐसा समझ है कि कहीं ना कहीं ये जो माहौल ख़राब करने का जो षड्यंत्र है, ये सोची समझी साजिश है।
हम्म,
और गृह मंत्री के दौरे से पहले और जहाँ जहाँ दौरा है वहीं वहीं इस प्रकार का घटना हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और आपने ये जो अभी बात कहा कि विपक्ष ये कह रही है कि गृह मंत्री को रोकने के लिए या गृह मंत्री की लोकप्रियता से घबरा कर राज्य सरकार ने ऐसा करवाया है, तो मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि जो इस प्रकार का भाषण गृह मंत्री जी का रहा पूरे दौरे में, उससे बहुत स्पष्ट हो गया कि ये सोची समझी साजिश जो है, दंगा भड़काने की सोची समझी साजिश जो है वो किसकी रही है।
हम्म, दौरे में, हम्म, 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 हम्म,
ठीक है, आप जब भाषण दे रहे थे तो आपने इस बात का जिक्र किया कि बिहार को में 40 में से आपको 40 सीट हमको दे दीजिए, तो मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ इस बात को सुनकर कि बिहार ने आपको पहले ही 40 में से उनचालीस सीट ऑलरेडी दे रखा है, पहले ही दे रखा है, और आप गृह मंत्री बने, बिहार ने आपको 40 में से उनचालीस सीट दिया और आप गृह मंत्री बने, और आपके गृह मंत्री के बनने के बाद आपके शासनकाल में भी बिहार में लंबे समय तक भाजपा की भी सरकार रही और केंद्र में भी आपकी सरकार रही, तो आपने क्या कर लिया?
हम्म, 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 हम्म,
और अब अगर फिर से आप ये बात कर रहे हैं तो कम से कम आपको थोड़ा बहुत भी शर्म आना चाहिए था इस बारे में कि आपको बिहार ने पहले ही उनचालीस सीट दे रखा था और ये उनचालीस सीट देने का ही नतीजा है कि बिहार को ये भुगतना पड़ रहा है।
हम्म, हम्म। अच्छा, गृह मंत्री हम्म,
और यहाँ पर आकर आप बिहार में आकर आप, आप बिहार के लोगों को आप आकर राजनीति का ज्ञान दे रहे थे।
हम्म। नहीं, राजनीति का ज्ञान तो नहीं दे रहे, वो तो कह रहे थे कि हमको 40 में से 40 सीट दे दीजिए, 25 में सरकार बना दीजिए, हम दंगाइयों को उल्टा लटका देंगे।
ये अरे राजनीति का ज्ञान दे रहे हैं आप चालीस में से तो भाई दंगाइयों को आप आज उल्टा क्यों नहीं लटकाए? आज आप भी गृह मंत्री थे तो उनचालीस सीट में भी आप गृह मंत्री हैं, बिहार ने आपको उनचालीस सीट दिया तब भी आप गृह मंत्री हैं, और आपको चालीस सीट देगा तब भी आप गृह मंत्री होंगे शायद।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो जब आप गृह मंत्री हैं अभी, तो तब आपने दंगाइयों को उल्टा लटकाने का काम क्यों नहीं किया?
हम्म, हम्म,
जबकि एक वीडियो सामने आया और बिहार पुलिस का जो स्टेटमेंट है, आप जब उसको पढ़ेंगे और गृह मंत्री जी आपको कम से कम बिहार पुलिस का स्टेटमेंट देखना चाहिए था बयान देने से पहले, कि बिहार पुलिस ने कहा कि सीसीटीवी कैमरे के आधार पर हमने नालंदा में करीब 80 लोगों को हिरासत में लिया है, गिरफ्तार किया है।
हम्म, हम्म,
तो उन 80 लोगों को कम से कम उल्टा लटका देना चाहिए था आपको।
हम्म,
तो आपने उल्टा क्यों नहीं लटकाने का काम किया उन लोगों को? तो आप केवल बाहर देखिए, बिहार में आके, आप बिहार के मट्टी पे आके, बिहार की धरती पर आके आप बिहारियों को राजनीति का ज्ञान दे रहे हैं।
आप कहना क्या चाह रहे हैं? राजनीति का ज्ञान
अरे भाई, आप एकदम क्लियर स्पष्ट बोल रहे हैं कि बिहार में आके आप बिहारियों को आप ज्ञान दे रहे हैं राजनीति का। बिहार में जो बच्चा पैदा होगा ना पंकज जी, वो भी राजनीति में महारत हासिल करके पैदा होता है। और बिहार ही एक ऐसा राज्य है जिसने पूरी दुनिया को राजनीति का ज्ञान दिया है कि राजनीति क्या है, राजनीति कैसे किया जा सकता है, कैसे किया जाता है। ये राजनीति का पार्ट हम बिहारियों ने पूरे दुनिया को बताया, आप हमको बताने आए हैं, हमको सिखाने आए हैं कि राजनीति क्या होता है। अरे बिहार में एक एक बच्चा जो आज जन्म लेगा वो भी बिहार में राजनीति से परिपूर्ण पैदा होकर ज्ञान वो पैदा होगा यहाँ। और आप हम लोगों को मत बताइए कि क्या कैसे होता है। आपका पूरा पूरा प्लानिंग था, आपका जहाँ दौरा था आप दंगा करवाए और उसके बाद आप सत्ता के लिए बेचैन है, उतावले हैं, आप आगे सीधे कह रहे राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाएगा। आपको कम से कम आज जब आप आए थे और बिहार की परिस्थिति ऐसी बनी थी तो आपको कम से कम बिहार सरकार को सहयोग करना चाहिए था। सत्ता में कोई हो, विपक्ष में कोई हो, जब भी इस प्रकार की बातें होती है, जब भी आपदा विपदा होता है, तो सत्ता पक्ष और विपक्ष, हमने राजनीति का वो भी परंपरा देखा है कि सत्ता और विपक्ष दोनों एक साथ खड़ा होकर मजबूती से और इस प्रकार की चुनौतियों का सामना करना चाहिए था आपको, ना कि आपको सत्ता इसकी है तो गिरा देना चाहिए। आप पूरे देश में, पूरे देश के संघीय ढांचा को आप बर्बाद कर रहे हैं। कभी आप बिहार बंगाली वर्सेस ऑल कर रहे हैं, कभी आप नॉर्थ ईस्ट वर्सेस ऑल करते हैं, कभी आप तमिलनाडु वर्सेस बिहारी करा रहे हैं, कभी आप मराठी वर्सेस बिहारी करा रहे हैं, कभी मराठी वर्सेस ऑल करा रहे हैं, कभी गुजराती वर्सेस बिहारी करा रहे हैं, कभी बिहार। तो आपको कम से कम मैं आपको ये सलाह देना चाहता हूं कि देश के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल को आपको पढ़ना चाहिए और उनके सिद्धांतों को आपको सीखना चाहिए कि संघीय ढांचा भारत में कैसे बना, संघीय ढांचा की हिफाजत कैसे की जा सकती है, संघीय ढांचा को कैसे मजबूत किया जा सकता है। आज के मौजूदा गृह मंत्री को कम से कम देश के प्रथम गृह मंत्री से सीखना चाहिए कि देश में संघीय ढांचा को कैसे चलाया जा सकता है, कैसे मजबूत किया जा सकता है, ना कि इस प्रकार का बयान देके आप बिहारी को आके राजनीति का ज्ञान दे रहे हैं। यहाँ इतना समझ में हम लोगों को नहीं आ रहा है कि जहां आपका दौरा है वहीं दंगा हो रहा है, आपका स्टेटमेंट आता है कि
क्या समझ में आ रहा था? यानी कि आप कहना चाह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा करवाया गया?
तो इसमें कोई दो राय है क्या? इसमें कोई दो राय है? जहां आपका दौरा वहां दंगा। आप बिहार को बदनाम करने आए हैं भाई, आप बिहार को बदनाम करने आए हैं, बिहार की सरकार को बदनाम करने आए हैं।
और आप सीधे आके कहते हैं कि आपने कोई सहयोग की बात नहीं की, आपने कोई मदद की बात नहीं की, आपने सीधे कहा कि राष्ट्रपति शासन लागू करा देंगे हम। तो आप जिस प्रकार से सत्ता का और संस्थाओं का दुरुपयोग करके आप सत्ता कैसे गिराते हैं, सत्ता पे कैसे काबिज होते हैं, तो ये आपका तो एक चरित्र बन गया है, आपका एक चेहरा बन गया है, दुनिया जान रहा है आप इस बात को। अब इस प्रकार का कम से कम इतना सिंपल और सरल मेथड राजनीति का आप ये समझ रहे हैं कि बिहारियों को समझ में नहीं आ रहा है। आप बहुत बड़ा पंडित हैं राजनीति के, और आपसे ज़्यादा महारत हासिल राजनीति में किसी बिहारी को नहीं है। और सारा बिहारी बुड़बक है यहाँ पे, आपके इस तिगड़मबाजी को नहीं समझ रहा है। आप आइएगा, समझिएगा बिहार में, बिहार में आइएगा और बिहार की धरती पे आइएगा, सोचिएगा बिहार को बर्बाद कर देंगे और बिहार में सामाजिक सौहार्द खराब कर देंगे, ये होने वाला बात है।
एक सवाल है मेरा, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रमुख जो है चिराग पासवान, उन्होंने भी राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है और नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा और बिहार विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी, उन्होंने भी राज्यपाल से मिला है और कहा कि बिहार में कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है।
मैंने ये कहा कि रामविलास जी की बात, चिराग पासवान जी की बात आपने कही, और चिराग पासवान जी के जीजा जी ने बड़ा अच्छा व्यंग करते हुए ट्वीट किया है, मैंने देखा है वो। उनको अभी तथाकथित हनुमान कहते हैं अपने आप को, तो उन्होंने राष्ट्रपति शासन की जो मांग की है तो वो व्यंग मैं आपको दोहरा देना चाहता हूँ जो उनके जीजा साधु जी ने कहा है, ट्वीट किया है कि हनुमान को बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू करने की जो बात कही है उसमें उन्होंने कहा है कि हम चाहते हैं कि हनुमाने को राष्ट्रपति बना दिया जाए, चिरागे पासवान को राष्ट्रपति बना दिया जाए।
यानी चिराग पासवान को।
तो इतना सत्ता के लिए उतावले मत होइए। सत्ता का और राजनीति का, सरकार का, विपक्ष का ये धर्म है, ये किरदार है कि जब कोई मुसीबत हो राज्य पे, देश पे, तो हम पक्ष की भूमिका को भूलकर, हम विपक्ष की भूमिका को भूलकर, हम एक साथ इकट्ठे होकर, मजबूती से खड़ा होकर और इससे निपटने का काम करते हैं। हम मुद्दे पे राजनीति कर सकते हैं। आप मुद्दे पे राजनीति करके आइए ना गृह मंत्री जी, आप बार बार सत्ता रिटेन कीजिए, आपको बधाई हो। आप इस प्रकार से किसी गरीब का घर जला के, किसी गरीब का दुकान लुटवा के, किसी गरीब का आ, आ, के मोहल्ले में, कस्बे में आग लगाकर, आप इस प्रकार की बात करके आप समझ रहे कि सत्ता में आ जाएंगे और सरकार को गिरा देंगे, और इस प्रकार का ज्ञान दे के आप बिहारियों को समझ रहे हैं कि ये बेसिक राजनीति हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, अब बिहार के लोगों को नहीं समझ में आ रहा, आप अपने आप को बहुत बड़ा राजनीति का पंडित समझ रहे हैं, बहुत बड़ा राजनीति का विद्वान समझ रहे हैं। मैं आपको कह देना चाहता हूं कि बिहार में एक एक बच्चा जो पैदा हुआ, वो सब राजनीति में परिपूर्ण होकर पैदा हुआ है।
एक
बिहार में राजनीति आप नहीं सिखा पाइएगा लोगों को। जब बिहार का लोग राजनीति तो दुनिया को सिखाया है। आप समझ रहे हैं कि ऐसा सगुफा छोड़ेंगे हम लोग सब बहल जाएंगे और सब गुमराह हो जाएगा, कुछ नहीं होने वाला इस सबसे।
अच्छा, जहाँ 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 हिंसा हुई आपकी क्या अपील है? क्योंकि जिस तरह से आप ब- बात कर रहे हैं गृह मंत्री का जो रोल होना चाहिए वो उन्होंने अदा नहीं किया, आप क्या कहना चाहेंगे सासाराम और जो नालंदा में?
देखिए, Amit Shah जी क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं मेरे को उससे मतलब नहीं है, या मैं उससे बहुत ज़्यादा बात नहीं करना चाह रहा हूँ आज, मगर मैं एक देश के गृह मंत्री से अपेक्षा कहीं और ज़्यादा कर रहा था। एक देश के गृह मंत्री को और सहयोग करने की ज़रूरत थी, और अभी जो घटना घटी है कई जगहों पर, वो आपने कहा कि मैं उन पर, मेरा बस स्पष्ट ये कहना है कि अफवाहों से बचें और संयम का परिचय दें और आपसी भाईचारा का मिसाल जो बिहार और देश के अंदर जाना जाता है उसको टूटने से बचाएं और इस प्रकार के उदंडता की राजनीति में भरोसा ना करें, कि धार्मिक उन्माद फैलाने वाली राजनीति में भरोसा ना करें। मेरा आपके चैनल के माध्यम से मेरा पूरे बिहार के नौजवानों से ये अपील है कि संयम का परिचय दें और धार्मिक उन्माद की राजनीति से बचें और धार्मिक उन्माद की राजनीति करने वाले लोगों को राजनीति में उनका कोई जगह ना हो, ये सुनिश्चित करें। आप 40 में 40 सीट मांग रहे हैं, मैं कह रहा हूं बिहार की जनता से कि इनको 40 में से 40 आउट करके इनको मुंहतोड़ जवाब दीजिए कि ये बिहार है और बिहार में आप बिहारी को आके आप राजनीति का ज्ञान बांटिएगा और आप सोचिए कि हम सब लोग बुड़बक हैं यहाँ, तो हम सब लोग इतना परिपूर्ण हैं कि आपके सारे दांव पेच को हम लोग समझते हैं क्या चल रहा है यहाँ।
चलिए चलिए, तो गृह मंत्री Amit Shah का बिहार दौरा था और दौरे पर इन्होंने सवाल खड़ा किया कि आप जहां जहां आपका दौरा था वहां वहां ही हिंसा क्यों हुई और आप बिहारियों को राजनीति मत सिखाइए, राजनीतिक पंडित तो बिहारी ही होते हैं और हमने जिस पूरी दुनिया को लोकतंत्र की पाठ पढ़ाया, राजनीति की पाठ पढ़ाया, वो हमें ना सिखाइए। और चिराग पासवान ने इन्होंने कहा, उनकी बातों से कितनी सहमत थे, हमारे साथ में Shahan Parwej थे, जन अधिकार पार्टी के प्रवक्ता हैं। बहरहाल बन रहे हैं जनता जंक्शन के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।